पहले हम दिखते हैं V V, कोशन में क्या दिया है वेटा, ये दिया है 1.2 मीटर लेकिन ये तो मीटर में दिया है हमें किसमें करना पड़ेगा तो क्या मैं इसमें 100 का मल्टिप्लाइ कर दू चीक, अब मैंने क्या बोला था हमें हर वैल्यू काय में लेनी है, पॉजिटिव नेगिटिव तो इसके आगे क्या आएगा जहां पर समझ में नहीं आए न वहां पर रोग देना कि इसकी वैल्यू हो जाएगी माइनस 120 सेंटीमीटर ठीक है V की वैल्यू क्या होगी 120 सेंटीमीटर ठीक है अब u की value तुमको पता है क्या गदो क्या है मायो पे काई है ना बेटा मायो पे काई है ना हाँ तो u की value क्या हो जाएगी minus infinity अब lens formula लगा देते हैं अपन ठीक है क्या होता है बेटा lens formula किसी को कोई दिककत परिशानी आएगी नहीं भाई देखो अपनको निकालना क्या है अपनको अपनको के इसकी value पता है अपनको के इसकी value पता है रगदे formula में छीख है 1 upon f is equal to 1 upon 120 की minus 120 minus 120 minus का minus upon minus infinity यहाँ तक किसी को कोई भी दिककत परिशानी है बेटा 1 upon infinity क्या होता है 0 तो क्या ये पूरी value 0 हो गई चीक है तो अपने पास बचा क्या 1 upon f is equal to 1 upon minus 120 पलट दो मैं इसको क्योंकि मैं को तो ये चाहिए 1 upon f की value नहीं चाहिए है ना तो यहाँ से f की value निकलती है minus 120 centi focus निकालने में sorry focal length निकालने में कोई दिककत परिशानी कर लोगे हाँ इतना असानी है तुम फाल तुम ही रोते रहते हो numerical, numerical अब power भी निकाल लेते हैं अपन है ना power का formula बोलो फटाफट hundred upon f की value कित्ती आई कोई दिककत परिशानी है बेटा समझ में आ रहा है समझ में आ रहा है सब आ रहा है ठीक है जीरो से जीरो कटा बच्चो फाइव sorry two five जा two six जा ठीक है हो जाती है भाई मैं भी इंसान हू रोबोर तो नहीं हूँ है ठीक है तो यहां से value क्या आई minus five upon ठीक है जारा इसको divide करके बताओ तो कित्ता आएगा pen चलाने से आता है दिमाग में नहीं आता point में कित्ता बेटा शरम कर लो बेटा शरम इसका आएगा बेटा point eight three और power की unit होड़ती है diopter क्या होती है तो मैंने यहां पे लिख दिया capital D focal lens निकल गई उसको निकालने में कोई दिक्कत परिशानी power निकल गया उसको निकालने में कोई दिक्कत परिशानी चीक है अब देखो जब भी हम हमारी value बेटां बतायेगे